हेलो दोस्तों, मैं हूं manish chaurasiya और आप देख रहे हैं fact affairs. किसी भी देश के लिए पॉल्यूशन एक बहुत बड़ी समस्या है, चाहे वो विकसित देश हो या विकासशील देश हो। पूरे विश्व में पॉल्यूशन की जो समस्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है और इसके कारण कई सारे इफेक्ट भी सामने आ रहे हैं, जिसमें ग्लोबल वार्मिंग भी एक बड़ी समस्या है। पंद्रह मार्च 2023 को एक रिपोर्ट आई थी जो कि I Q air index द्वारा रिलीज की गई थी और ये जो डाटा होता है, जितने भी संगठन होते हैं जो सरकार द्वारा चलाए जाते हैं और उनकी निगरानी में होते हैं, उनके, उनसे उसने डाटा को कलेक्ट करा था और अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, जिसमें उसने बताया कि जो दिल्ली है वर्ल्ड का सबसे फोर्थ जो पॉल्यूट शहर माना जाता है। और कंट्री की बात करते हैं तो भारत आठवें नंबर पे आता है। और अगर हम फिफ्टी सिटीज़ की बात करते हैं, मोस्ट फिफ्टी सिटीज़, तो उसमें थर्टी नाइन ऐसी सिटीज़ हैं जो बहुत पॉल्यूट हैं और वो इंडिया से रिलेट करती हैं। ये इंडिया के लिए एक बड़ी गंभीर समस्या है कि क्यों उसके लगातार इतने जो शहर हैं वो पॉल्यूट है और जो मोस्ट पॉल्यूट सिटीज़ में आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो भारत है उसको सुधार करना पड़ेगा और अपनी जो विकास की रफ्तार है उसको भी बनाए रखना होगा, साथ में पॉल्यूशन की तरफ भी ध्यान देना होगा ताकि जो पॉल्यूशन है वो बढ़े ना और जो एयर क्वालिटी है वो डैमेज ना हो। क्योंकि जो एयर क्वालिटी है चाहे वो दिल्ली हो या आसपास के जो स्टेट जो कैपिटल्स हैं या जो सिटीज़ हैं उनकी गिर रही है। तो आप ये देख सकते हैं पहले नंबर पर चाड आता है जिसकी P M two five two point five eighty nine point seven है, वहीं इराक की एट्टी वन पॉइंट वन है, वहीं पाकिस्तान की करते तो थर्ड पॉल्यूट कंट्री में आता है। और वहीं हम इंडिया की बात करते तो ये एट मोस्ट पॉल्यूट कंट्री है वर्ल्ड में। तो इससे पहले जो भारत की रैंकिंग थी वो पाँचवें नंबर पे थी, अब जो स्लिप हो गया वो आठवें नंबर पे आ चुका है। तो थोड़ा बहुत जो भारत है उसमें सुधार करा है, लेकिन अभी भी एक गंभीर समस्या है क्योंकि आठ नंबर बहुत अच्छा नंबर नहीं होता। तो आप कैपिटल के बारे में देखेंगे तो जो दिल्ली है फोर्थ नंबर पे आता है मोस्ट पॉल्यूट सिटी या कैपिटल के बारे में। वहीं इंडिया का भिवाड़ी जो राजस्थान में पड़ता है वो थर्ड नंबर पे आता है और लाहौर फर्स्ट नंबर पे और होटान सेकंड नंबर पे आता है। वहीं हम इंडिया की बात करते हैं तो जो भिवाड़ी है उसकी P M two point five जो है रे, रेटिंग है ninety two seven micro cube है। वहीं दिल्ली की बात करते हैं तो थर्ड मोस्ट पॉल्यूट सिटी है, चाहे वो साउथ या फिर सेंट्रल एशिया की बात करते हैं। और ये जो भिवाड़ी है उससे उसकी जो P M two point five है वो लेस कम है। वहीं दरभंगा की बात करते हैं जो बिहार में पड़ता है वो फिफ्थ मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है, चाहे वो सेंट्रल हो या फिर साउथ एशिया में। और इसका जो P M two point five level है वो एटीन टाइम ज़्यादा है डब्ल्यू एच ओ की जो मापदंड है उससे।
तो ये एक समस्या लगातार बढ़ती जा रही है क्योंकि भारत अभी विकासशील देश है और विकासशील देश है, इसलिए जो समस्या है वो पॉल्यूशन की है। क्योंकि हमारे ऊपर अभी दबाव है कि हमें विकास ऐसे करना है ताकि जो पर्यावरण है उसको सुरक्षित बनाए रखे, यानी जो पर्यावरण है उसको स्पॉइल नहीं करना है। तो आप ये चार्ट देख सकते हैं, Eight नंबर पर भारत है, फ़र्स्ट पे चाड है, दूसरे पे इराक और थर्ड पे पाकिस्तान है। वहीं हम बात करें तो पाकिस्तान के तो जो आ, उसका एक शहर है, पाकिस्तान के एक नहीं बल्कि दो शहर है जो पॉल्यूट सिटीज़ में आते हैं। फ़र्स्ट पे है लाहौर जो वर्ल्ड का मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है और फ़र्स्ट रैंक पे वो आता है। उसकी 2.5 जो रैंकिंग है पीएम 2.5 वो 97.6 है, जो कि बहुत ज़्यादा है। वहीं हम बात करते हैं पेशावर की तो पाँचवें नंबर पे आता है, यानी Delhi fourth नंबर पे आता है, उसके बाद पेशावर आता है। तो जो पॉल्यूशन है उसके कई सारे इफ़ेक्ट भी होते हैं, चाहे वो ह्यूमन हो, प्लांट हो या फिर जो एनिमल्स है उनके ऊपर। जो पॉल्यूशन है या जो गैसेस होती हैं जब क्लाउड के साथ मिक्स हो जाती है तो उससे एसिड रेन बनता है। तो आप ये पिरामिड देख सकते हैं एयर पॉल्यूशन के द्वारा। तो सबसे पहले जो लंग्स होता है वो इन्फेक्टेड होते हैं, उसके बाद रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है और हमारा डैमेज होता है। उसके बाद जो लंग्स बीमारी होती हैं जिसको दमा होता है और उसके बाद कभी कभी इससे डेथ भी हो जाती है। तो ये एक बहुत ही गंभीर समस्या है और पूरे विश्व को इस पर ध्यान देना चाहिए ताकि इसको कंट्रोल किया जा सके। जो एयर पोल्यूशन होता है उसके कई सारे कारण हैं। एक तो फैक्ट्रीज़ हैं, मिल्स हैं और जो गाड़ी हैं और कोल है, इन सबसे जो एयर पोल्यूशन वो होता है। इसको हम रोक सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन करना चाहिए क्योंकि जो प्लांट होते हैं उनको सी ओ टू चाहिए होती है और अपने फूड के लिए वो सी ओ टू का यूज़ करते हैं। तो जो प्लांट हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लगाने चाहिए। वहीं अमेज़न जो जंगल है या फॉरेस्ट है उसको लंग्स ऑफ द अर्थ कहते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा जो एयर रिलीज़ करता है वही करता है। तो इसलिए सबसे ज़्यादा प्लांट लगाने चाहिए और आसपास का जो।